हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वायरल न्यूज जो कि काफ़ी सनसनीखेज मामले के अनुसार फैल रही है सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, उत्तराखंड के जितने ग्रुप्स हैं या फिर आप फेसबुक ग्रुप्स के हैं, जिसमें कि एक जगह पे बयान आ रहा है कि 16 फरवरी को पेपर नहीं होगा और दूसरी जगह पे बयान आ रहा है कि 16 फरवरी को पेपर होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये दोनों न्यूज हैं फेक हैं। आप ऐसी न्यूज़ों पे भरोसा मत करिएगा, क्योंकि इसमें जो भी बंदे इस प्रकार की न्यूज़ें फैला रहे हैं वो सबसे बड़े बेवकूफ़ इंसान है मेरी नज़रों में, और जो उसे उससे ज़्यादा प्रसारित कर रहे हैं और लोगों की तैयारी में व्यवधान डाल रहे हैं वो उससे भी ज़्यादा बेवकूफ़ आदमी है, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर अभी तक हम ऑफिशियली डाटा की बात करें तो UKSSSC तथा फॉरेस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर कहा गया है कि forest guard exam की आपकी प्रस्तावित तिथि है 16 फरवरी। निर्धारित नहीं है दोस्तों, प्रस्तावित है, यानी कि 16 को Exam हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। लेकिन हमारे उत्तराखंड में कुछ महानुभाव इतने बड़े बैठे हुए हैं कि वो अपने आप ही मैसेज टाइप कर रहे हैं और उसमें लिख दे रहे हैं कि संतोष बड़ौनी जी के अनुसार ऐसा होगा, जो कि आयोग के सचिव हैं, और कुछ लिख दे रहे हैं कि संतोष बड़ौनी जी के अनुसार ऐसा होगा। तो ये जो न्यूजेस हैं ये फैल रही है ओनली आपके माइंड को डिस्टॉर्ट करने के लिए। काफ़ी सारे लोगों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज किए, फेसबुक पे कमेंट किए हुए हैं, अदर वीडियोज़ पे कि सर आप फॉरेस्ट गार्ड का पेपर 16 को होगा या नहीं होगा। देखिए दोस्तों, होगा या नहीं होगा ये कहना उचित नहीं होगा अभी, क्योंकि देखिए आयोग ने इसका कोई कंफर्मेशन नहीं दिया है, लेकिन अभी तक के हिसाब से आपको मानते हुए चलना है कि आप लोगों का Exam 16 फरवरी को है, क्योंकि आयोग ने प्रस्तावित डेट दे रखी है और आयोग कभी भी उसे घोषित कर सकता है। फिर आप ये नहीं कह सकते हैं कि सर आप लोगों ने हमें ये बताया कि 16 को पेपर नहीं होगा, ऐसी न्यूजेस चल रही थी, आपके नाम से न्यूजेस चल रही थी, ये फेक न्यूजेस हैं। जिसका जो मन आता है वो टाइप कर देता है। जो लोग इसे शेयर करते हैं मुझे समझ में नहीं आता है कि वो लोग किस पॉइंट ऑफ व्यू से, किस सूत्रों के हिसाब से या कौन से उनके ऐसे गुप्त सूत्र हैं जहां से उनको इस प्रकार की न्यूजेस मिल जाती है। तो देखिए दोस्तों, सपोज that आप लोगों ने ये मैसेज पढ़ा जो कि कल वायरल, परसों वायरल हुआ था शायद, कि 16 फरवरी को आयोजित पेपर नहीं होगी क्योंकि बच्चे बहुत हैं, सीटों का अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा है, ठीक है, और बहुत सारे लोगों ने तैयारी करनी छोड़ दी, यानी कि जो उनका फ्लो था वो आपने तोड़ दिया। और सपोज that आयोग 30 जनवरी तक दोस्तों इसके रिगार्डिंगली कोई भी न्यूज पोस्ट कर सकता है, ठीक है, 15 दिन पहले आयोग का काम होता है कि आप लोगों को इन्फॉर्म कर देना कि आपका पेपर है या नहीं है। सपोज that 30 जनवरी को आयोग अपनी वेबसाइट पर डाल देता है कि 16 तारीख को आपका फॉरेस्ट गार्ड का Exam है, तो आप लोगों ने जो है 15 दिन पढ़ाई करनी छोड़ दिया, उसका क्या लोग क्या, क्या करोगे आप लोग? आप लोगों को इससे काफी बड़ा नुकसान है। तो अभी तक मेरी अगर आप लोग माने तो आप लोग 16 फरवरी के हिसाब से ही तैयारी करते रहें दोस्तों, क्योंकि अभी तक ये प्रस्तावित है तो इसके निर्धारित होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और इस प्रकार की जो ये फेक न्यूज़ेस आती हैं, पता नहीं कहाँ से ये न्यूज़ेस आती हैं और कौन लोग इनको बढ़ावा देते हैं, तो इनके ऊपर भरोसा मत करिए। देखिए पहले मैं आपको ये न्यूज़ पढ़वा देता हूँ, कितनी बड़ी सी न्यूज़ है दोस्तों। आप लोगों का अगर हम बात करें तो फॉरेस्ट गार्ड का Exam लाइफ का काफ़ी बड़ा Exam होगा, क्योंकि 2 साल से आप लोग कंटिन्यू इस पेपर की तैयारी कर रहे हैं और एट लास्ट टाइम पे जहां पे आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए वहां पे आप इस प्रकार के मैसेज पढ़ के अगर रिलैक्स हो जाते हैं दोस्तों, तो आपकी ही तैयारी पे फर्क पड़ेगा, आपको ही नुकसान होगा। मैं तो आपसे स्पष्टली यह कहना चाहूँगा कि आप लोग सोलह फरवरी के हिसाब से तैयारी करते रहिए, भले ही पेपर ना हो लेकिन आपकी तैयारी होगी दोस्तों। और सपोज that आप इसके इस मैसेज के बेसिस पर अगर पढ़ाई छोड़ देते हैं तो आप लोगों का कल्याण है, फिर कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जो लास्ट टाइम रिविजन होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए सबसे पहले मैं आपको मैसेज पढ़ा देता हूँ। पहले जो एक न्यूज़ वायरल हुई थी जो कि परसों की न्यूज़ है, इसमें लिखा गया है खुशखबरी, सूत्रों के हवाले से खबर। देखिए सूत्र कौन से हैं कोई पता नहीं है, ठीक है, कि UKSSSC के सचिव संतोष बड़ौनी जी का कहना है कि दिनांक 16 फरवरी 2020 को आयोजित परीक्षा में अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होने के कारण आयोग को परीक्षा केंद्रों का चुनाव करने में बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है तथा उचित परीक्षा केंद्रों का चुनाव भी नहीं हो पा रहा है। परीक्षा केंद्रों पर बोर्ड की परीक्षा भी होनी है, जिसका कार्यक्रम बोर्ड ने उपलब्ध करा दिया है। अतः संभावना व्यक्त की जा रही है कि वन आरक्षी या फॉरेस्ट गार्ड की लिखित परीक्षा अप्रैल मई माह में आयोजित कराई जा सकती है। देखिए संतोष बड़ौनी जी का नाम लिख दिया बड़े बड़े अक्षरों में और उनको खुद पता नहीं होगा कि उनके नाम से इतनी बड़ी न्यूज वायरल हो रही है, ठीक है। ये खुशखबरी में लिखते हैं कोई मित्र। अब दूसरे मित्र आज क्या लिख रहे हैं, आज एक न्यूज वायरल हो रखी है, इसमें लिखा गया है सेम यही, देखिए यही मैसेज है, इसको एडिट कर दिया गया किसी महानुभाव के द्वारा। उसमें लिखा गया कि खुशखबरी, सूत्रों के हवाले से खबर, UKSSSC के सचिव संतोष बड़ौनी जी का कहना है कि दिनांक 16 फरवरी 2020 को आयोजित फॉरेस्ट गार्ड परीक्षा का होना निर्धारित हो गया। देखिए यहां पर उसने निर्धारित लिख दिया है। इसकी सूचना आज शाम तक या कल तक वेबसाइट और न्यूज़पेपर के माध्यम से सभी अभ्यर्थियों को पहुंचा दी जाएगी। 3 फरवरी 2020 से एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए जाएंगे, हो जाओ तैयार। अब अब देखिए दोनों मैसेज सेम से हैं और एडिट किया गया है। अब देखिए दोस्तों ऐसे मैसेज पे आप कैसे भरोसा कर सकते हैं और अपनी गवर्नमेंट जॉब के इतने बड़े से स्टेप को, जो कि फॉरेस्ट गार्ड इतनी बड़ी वैकेंसी है, इसके साथ कैसे खिलवाड़ कर सकते हैं। तो मैं तो आपसे यही कहूंगा कि ये दोनों मैसेजेस फेक समझिए आप। अगर आयोग पेपर जारी कर देता है, अगर निर्धारित डेट जारी कर देता है तो आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी बात है, ठीक है। आप लोगों का Exam 16 तारीख को हो जाएगा। अगर आप इस प्रकार के मैसेज पढ़ के अपनी तैयारी को वीक कर देंगे तो सबसे बड़ा सबसे बड़े बेवकूफ़ आप लोग होंगे, क्योंकि तैयारी आपकी है और 16 फरवरी के हिसाब से आप लोग तैयारी करिए। क्योंकि देखिए अगर आपकी तैयारी रहेगी तो पेपर अगर लेट भी होगा तो आप लोगों की तैयारी फुल रहेगी, लेकिन अगर आप सपोज that कि सोलह फरवरी को पेपर नहीं है सोच के रिलैक्स हो जाएंगे तो आप रिलैक्स ही रह जाएंगे। बाई चांस सोलह को पेपर हो गया तो वैसे ही आपकी जिंदगी बेकार है, ठीक है। क्योंकि अगर आप ये 10-15 दिन अगर आप छोड़ देते हैं, बाई चांस सपोज that आयोग ने 30 जनवरी को अपनी साइट पर डाल दिया कि 16 को आपका पेपर निर्धारित हो गया, तो आप लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा और कुछ भी करने के लिए। तो मैं आपसे स्पष्टली ये कहना चाहता हूं कि आप 16 फरवरी को बेस मान के तैयारी करते रहिए, बाकी पेपर हो या ना हो वो आयोग के ऊपर डिपेंड है। अगर आप इस डेट को लेकर तैयारी करते चलते हैं तो पेपर हो जाएगा, तो आप लोगों की तैयारी अच्छी है, आप लोग निकल जाएंगे। और अगर 16 फरवरी को पेपर नहीं भी होगा तो भी आप लोगों को आगे जब भी पेपर होगा तब फायदा मिलेगा। लेकिन अगर आप सपोज that यही सोचते हैं कि 16 फरवरी को पेपर नहीं है, मैं तो बाद में पढ़ूंगा, इजीली आप रिलैक्स हो जाते हैं तो आप रिलैक्स रह जाएंगे और गलती से भी अगर 16 को पेपर हो गया तो आप लोगों का कल्याण हो जाएगा, कुछ नहीं कर सकते हैं आप लोग। फिर फिर आप लोग बस अपने आप को कोसते रहेंगे, अपनी किस्मत को कोसते रहेंगे, जैसा कि आप पिछले काफी टाइम से कर रहे हैं। तो मैं आपसे दोस्तों यही कहूंगा कि सोलह फरवरी को एक बेस मान के आप लोग तैयारी करते रहिए। जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, हमारा चैनल है, हम आपको ऑफिशियली डाटा देते हैं, तो ऑफिशियली जब नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आप लोगों को अपडेट करूंगा दोस्तों। तो इस प्रकार की न्यूज़ सभी से रिक्वेस्ट है यार, ना फैलाएं, ना ही फैलने दें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था और बाकी तैयारी करते रहे। ऐसे जो ये डिस्टॉर्टेड लोग होते हैं इनसे थोड़ा सा दूरी बनाए रखें तो वो ज़्यादा अच्छा है। So thank you friends, thanks for watching this video, see you next time.